नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Prajapati study point YouTube channel में। तो फ्रेंड्स, फिर से लेकर आया हूं मैं आपके लिए 25 क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट, जो कि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। आइए चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? तो फ्रेंड्स, जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो दिया हुआ है सबसे गर्म ग्रह कौन सा है। तो आपके पास ऑप्शन है शुक्र, बुध, मंगल, बृहस्पति। देखिए फ्रेंड्स, जो सबसे गर्म ग्रह है वो है बुध ग्रह, सॉरी शुक्र ग्रह। शुक्र ग्रह है जो सबसे गर्म ग्रह है। देखिए जो बुध ग्रह है वो जो सूर्य है उसके सबसे नज़दीक ग्रह है, लेकिन इसकी जो सूर्य का तापमान है, सूर्य का तापमान के कारण अधिक गर्म होने के कारण इसका जो वायुमंडल है वो नष्ट हो गया है, जिसके कारण ये गर्म नहीं है। तो जो शुक्र है, यानी जो तो थर्ड नंबर पर शुक्र आता है, तो सूर्य है वो सूर्य है जो उसका तापमान है वो बहुत अधिक बहुत अधिक होने के कारण सूर्य पर अधिक पड़ता है, तो उसके कारण जो शुक्र है वो सबसे अधिक गर्म ग्रह है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रथम महिला एयर मार्शल कौन सी है? प्रथम महिला एयर मार्शल है वो कौन सी है? आपके पास ऑप्शन है दुर्बा बनर्जी, पद्मावती बंदोपाध्याय, सुब्रतो मुखर्जी, गीता ठाकुर। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका जो राइट आंसर है वो है पद्मावती बंदोपाध्याय। पद्मावती बंदोपाध्याय। देखिए कॉलेज कोर्स पूरा करने वाली प्रथम महिला भी पद्मावती बंदोपाध्याय को ही माना जाता है। फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार रिपीट हुआ है कि कॉलेज कोर्स को पूरा करने वाली भारत की पहली महिला कौन सी है, तो वो भी पद्मावती बंदोपाध्याय है। और भारत की प्रथम एयर मार्शल भी पद्मावती बंदोपाध्याय है। इससे दो क्वेश्चन बन जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सुंदरवन किसके लिए प्रसिद्ध है? देखिए सुंदरवन है वो किसके लिए प्रसिद्ध है? तो फ्रेंड्स सुंदरवन है वो बाघों के लिए प्रसिद्ध है। सुंदरवन है जो बाघों के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यूएनओ का मुख्यालय, यूएनओ का मुख्यालय कहाँ है? तो आपके पास ऑप्शन है पेरिस, जेनेवा, वाशिंगटन, न्यूयॉर्क। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर हो जाता है वो हो जाता है न्यूयॉर्क, यानी अमेरिका में। अमेरिका में है यूएनओ का मुख्यालय न्यूयॉर्क में, यानी अमेरिका का एक राज्य है न्यूयॉर्क, उसमें है यूएनओ का मुख्यालय। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चंद्रमा पर पृथ्वी कितने दिनों में चक्कर पूर्ण करती है? चंद्रमा पृथ्वी पर, चंद्रमा पृथ्वी पर कितने दिनों में चक्कर पूर्ण करता है? देखिए चंद्रमा है जो वो पृथ्वी पर कितने दिनों में चक्कर पूर्ण करता है? तो देखिए फ्रेंड्स ये सत्ताईस दशमलव तीन यानी अट्ठाईस दिनों में, अट्ठाईस दिनों में पूरा करता है, अट्ठाईस दिनों में पूरा करता है पृथ्वी पर चंद्रमा चक्कर को 28 दिनों में पूर्ण करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिंधु सभ्यता थी, सिंधु सभ्यता थी। तो देखिए फ्रेंड्स, सिंधु सभ्यता है वो है शहरी सभ्यता, सिंधु सभ्यता है वो है शहरी सभ्यता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अ, सबसे अधिक गन्ना उत्पादन राज्य कौन सा है? सबसे अधिक गन्ना उत्पादक राज्य है वो कौन सा है? तो फ्रेंड्स जो, अ, आपके पास, अ, ऑप्शन दिए है उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाता है उत्तर प्रदेश। इसका जो राइट आंसर है उत्तर प्रदेश है। देखिए फ्रेंड्स, अ, जो गन्ना उत्पादन में भी सबसे अधिक, अ, राज्य है वो है, अ, उत्तर प्रदेश। देखिए आपको बता देता हूं मैं, अ, भारत है, यानी भारत है जो ब्राजील के बाद चीनी उत्पादन का, अ, दूसरा राज्य है। सब फर्स्ट में आ जाता है ब्राजील, यानी जो, अ, सबसे अधिक उत्पादन करता है चीनी का वो आ जाता है ब्राजील, और ब्राजील के बाद आ जाता है भारत, यानी भारत का दूसरा नंबर आता है चीनी उत्पादन में। तो क-, गन्ने की जो चीनी बनाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सबसे अधिक साक्षरता किस राज्य में है? सबसे अधिक साक्षरता है वो किस राज्य में है? तो फ्रेंड्स आपके पास ऑप्शन है गुजरात, मिजोरम, केरल, त्रिपुरा। तो जो इसका राइट आंसर है वो हो जाता है केरल। केरल की सबसे ज्यादा साक्षरता है। देखिए जो 2011 के अनुसार, 2011 के अनुसार तिरानवे पॉइंट इक्यानवे, तिरानवे पॉइंट इक्यानवे प्रतिशत लोग साक्षर है। और देखिए, अ, जो देश की है, देश की साक्षरता है वो है, अ, seven point four point, zero point four, यानी चौहत्तर पॉइंट जीरो फोर है। और देखिए सेकंड नंबर पर, फर्स्ट पर चीन आ जाता है साक्षर जिलों में, सेकंड नंबर पर आ जाता है, अ, फर्स्ट पर केरल आ जाता है, सेकंड नंबर पर आ जाता है मिजोरम, सेकंड नंबर पर आ जाता है मिजोरम। म, और मिजोरम की जो साक्षरता है वो है इक्यानवे पॉइंट अट्ठावन, यानी, अ, ninety one point, five eight, इक्यावन, निन्यानवे, सॉरी, इक्यावन, इक्यानवे पॉइंट अट्ठावन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अ, भारत की सबसे लंबी, सॉरी, राज्य में विधानसभा को कौन भंग करता है? राज्य में विधानसभा को कौन भंग करता है? तो फ्रेंड्स आपके पास ऑप्शन दिए है राज्यपाल, विधानसभा अध्यक्ष, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति। तो जो इसका रा-, राइट आंसर हो जाता है, यानी राज्य में विधानसभा को कौन भंग कर सा-, कौन भंग, अ, करता है, तो इसका राइट आंसर हो जाता है राज्यपाल। देखिए फ्रेंड्स जो विधानसभा है उसको राज्यपाल ही भंग कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत की सबसे लंबी सीमा किस देश की लगती है? यानी भारत से, भारत की जो सबसे लंबी सीमा है वो किस देश के साथ लगती है? आपके पास ऑप्शन दी है बांग्लादेश, चीन, पाकिस्तान, नेपाल।
ये चारों ही जो देश दिए हैं चारों भारत के साथ सीमा बनाते हैं, तो आपको बताना है कि जो सबसे लंबी सीमा लगती है। तो जो इसका राइट आंसर हो जाता है वो हो जाता है बांग्लादेश। बांग्लादेश के साथ सबसे अधिक सीमा लगाता है भारत। देखिए फ्रेंड्स, ये पंद्रह हजार एक सौ सात किलोमीटर, पंद्रह हजार एक सौ सात किलोमीटर की लंबाई जो वो है सीमा बनाता है भारत के साथ बांग्लादेश। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कोलकाता किस नदी के किनारे स्थित है? कोलकाता है वो किस नदी के किनारे स्थित है? तो आपके पास ऑप्शन हो जाते हैं गोमती, हुगली, सरयू, गोदावरी। तो फ्रेंड्स आपको बता देता हूं मैं, जो कोलकाता है वो हुगली नदी के किनारे बसा हुआ है। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन काफी बार रिपीट हुआ है कि कोलकाता किस नदी के किनारे स्थित है। तो जो कोलकाता है वो है हुगली नदी के किनारे। कोलकाता हुगली नदी के किनारे है। देखिए हुगली नदी के बाएं किनारे पर कोलकाता स्थित है। ये क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है कि कौन से किनारे, यानी बाएं किनारे पर कोलकाता स्थित है। तो फ्रेंड्स जो पश्चिम बंगाल की राजधानी हो जाती है कोलकाता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पृथ्वी सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे कहाँ शुरू हुआ था? पृथ्वी सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे कहाँ शुरू हुआ था? तो आपके पास ऑप्शन है Rio de Janeiro, Paris, Washington, Geneva. तो फ्रेंड्स आपको बता देता हूं इसका जो राइट आंसर है वो हो जाता है Rio de Janeiro. Rio de Janeiro हो जाता है, यानी जो पृथ्वी सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे हुआ था वो रियो डी जेनेरियो में हुआ था। तो इसका right answer Rio de Janeiro हो जाता है। तो फ्रेंड्स ये हुआ था चौदह जून, चौदह जून उन्नीस सौ बानवे में, रियो डी जेनेरियो में हुआ था चौदह जून उन्नीस सौ बानवे में। नेक्स्ट क्वेश्चन होता है, सिलिकॉन वैली कहाँ स्थित है? सिलिकॉन वैली कहाँ स्थित है? आपके पास ऑप्शन दिए हुए हैं अमेरिका, रूस, फ्रांस, जापान। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है वो बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाता है अमेरिका। अमेरिका हो जाता है। सिलिकॉन वैली है जो अमेरिका में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अलीगढ़ आंदोलन के संस्थापक कौन थे? अलीगढ़ आंदोलन के संस्थापक कौन थे? तो फ्रेंड्स आपके पास ऑप्शन है मोहम्मद जिन्ना, लियाकत अली, सर सैयद मोहम्मद खान, शौकत खान अली। तो इसका जो राइट आंसर हो जाता है वो सर सैयद मोहम्मद खान थे, यानी जो अलीगढ़ आंदोलन के संस्थापक थे वो थे सर सैयद मोहम्मद खान। अलीगढ़ आंदोलन के संस्थापक हैं सर सैयद खान मोहम्मद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बांग्लादेश की स्थापना कब हुई? बांग्लादेश की स्थापना कब हुई थी? तो इसका जो ऑप्शन है आपको मिलता है उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ इकसठ, उन्नीस सौ चौहत्तर, उन्नीस सौ सत्तर। देखिए फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर हो जाता है वो हो जाता है 26 मार्च उन्नीस सौ इकहत्तर। 26 मार्च उन्नीस सौ इकहत्तर को बांग्लादेश की स्थापना हुई थी। और देखिए बांग्लादेश की जो राजधानी है वो है ढाका और इसकी मुद्रा है वो है टका और जो यहाँ के पीएम है वो है शेख हसीना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कोणार्क मंदिर कहाँ स्थित है? कोणार्क मंदिर कहाँ स्थित है? फ्रेंड्स आपके पास ऑप्शन है केरल, ओडिशा, राजस्थान, तमिलनाडु।
तो इसका जो राइट आंसर हो जाता है वो हो जाता है उड़ीसा, यानी उड़ीसा में है कोणार्क मंदिर। देखिए उड़ीसा का जो गवर्नर है वो है श्री गणेशी लाल, यानी गणेशी लाल है वो उड़ीसा का गवर्नर है। और जो मुख्यमंत्री है, मुख्यमंत्री हो जाता है नवीन पटनायक। नवीन पटनायक वर्तमान में जो उड़ीसा का मुख्यमंत्री है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, महाद्वीपों की संख्या कितनी है? महाद्वीपों की संख्या कितनी है? तो फ्रेंड्स महाद्वीपों की संख्या आपको ऑप्शन दिए हुए हैं पांच, सात, छह, चार। देखिए जो इसका राइट आंसर है वो हो जाता है सात, यानी महाद्वीपों की जो संख्या है वो है सात। महाद्वीपों की संख्या सात है। अफ्रीका, अंटार्कटिका, एशिया, ऑस्ट्रेलिया, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका और यूरोप, ये सात महाद्वीप हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हुक हुक किस खेल से संबंधित है? हुक है जो वो किस खेल से संबंधित है? फ्रेंड्स हुक खेल है जो वो है मुक्केबाजी से, मुक्केबाजी से संबंधित है हुक खेल। नेक्स्ट क्वेश्चन, ज्वालामुखी मंदिर कहाँ स्थित है? ज्वालामुखी मंदिर है वो कहाँ स्थित है? आपके पास ऑप्शन है कांगड़ा, कोणार्क, श्रीनगर, गया। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाता है कांगड़ा। ज्वालामुखी जो मंदिर है वो है कांगड़ा में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वाट के लिए वोट के लिए क्या जरूरी है? आपके पास ऑप्शन है उम्र, अंगूठा, पहचान पत्र, शिक्षा। तो जो इसका राइट आंसर हो जाता है वो हो जाता है उम्र, यानी वोट देने के लिए उम्र जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? आपके पास ऑप्शन दिए हुए हैं छह वर्ष, पांच वर्ष, दस वर्ष या कोई सीमा नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाता है पांच वर्ष, यानी राष्ट्रपति का जो कार्यकाल होता है वो पांच वर्ष का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, जनगणना किस अंतराल में होती है? जनगणना होती है वो किस अंतराल में होती है? आपके पास ऑप्शन दिए हुए हैं पांच वर्ष, एक वर्ष, दस वर्ष, बीस वर्ष। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर हो जाता है वो हो जाता है दस वर्ष, यानी जो जनगणना होती है वो दस वर्ष के अंतराल में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इंडिया मिलिट्री अकादमी कहाँ स्थित है? इंडिया मिलिट्री अकादमी कहाँ स्थित है? ये क्वेश्चन भी काफी बार रिपीट हुआ है। देखिए इसमें ऑप्शन दिया हुआ है खड़कवासला, हैदराबाद, बेंगलुरु, देहरादून। तो इसका जो राइट आंसर हो जाता है वो हो जाता है देहरादून, यानी जो इंडिया मिलिट्री अकादमी है वो देहरादून में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अबुल फजल किसके शासनकाल में थे? अबुल फजल किसके शासनकाल में थे? आपके पास ऑप्शन है अकबर, हुमायूं, औरंगजेब, बाबर। तो जो इसका राइट आंसर हो जाता है वो हो जाता है अकबर, यानी अकबर के शासनकाल में थे अबुल फजल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बांग्लादेश विभाजन कब हुआ? बांग्लादेश का विभाजन कब हुआ? आपके पास ऑप्शन दिए हुए हैं उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ उनहत्तर। देखिए फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर हो जाता है वो हो जाता है उन्नीस सौ इकहत्तर। बांग्लादेश का विभाजन हुआ था उन्नीस सौ इकहत्तर में। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जय हिंद, जय भारत।